दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को saico कंपनी का जो क्रेन रहता है, इसमें जो आपका LT panel रहता है, जिसको हम लोग Long Travel बोलते हैं, इसका 110 वोल्ट कंट्रोल सप्लाई के बारे में आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। इसके साथ दोस्तों LT panel में क्या-क्या फॉल्ट आता है इसके बारे में भी बताऊंगा। देखिएगा, इससे पहले मैं जो भी वीडियो बनाया हूं उसमें आप लोगों को फॉल्ट के बारे में भी बताया हूं कि एलटी टेपर चलने से क्या करना पड़ेगा और एलटी में झटका ले रहा है उस टाइम क्या-क्या करना पड़ेगा। और आज मैं एक नंबर पॉइंट में आप लोगों को बताऊंगा कि एलटी में देखिएगा ज़्यादातर क्या होता है, जो आपका लॉन्ग शैफ्ट लगा हुआ रहता है ये ज़्यादातर क्या होता है आपका टूट जाता है। लेकिन किस कारण से टूटता है, किस लिए टूटता है, स्टेप बाय स्टेप इसका भी आपको एक्सपीरियंस बनाना है, क्योंकि जब तक अच्छा एक्सपीरियंस बनाएगा नहीं तब तक क्या होगा, कोई भी कंपनी में इलेक्ट्रिकल का इंटरव्यू दीजिएगा या मान लीजिए कि प्राइवेट कंपनी में बहुत तरह का आदमी भी रहता है, मतलब बहुत सारा फ्रेंड रहता है, लेकिन आपका जो एक्सपीरियंस बनाना है एकदम बहुत सॉलिड और तगड़ा एक्सपीरियंस बनाना है। नमस्कार दोस्तों, practical experience technician Tapan YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज कुछ नया सीखते हैं। पहले दोस्तों मैं आप लोगों को न्यूट्रल का कनेक्शन के बारे में बताऊंगा, इसके बाद आपका फेज का कनेक्शन के बारे में बताऊंगा। इससे पहले दोस्तों मैं जो वीडियो बनाया था उसमें आप लोगों को ऑलरेडी बताया हूं कि जो सिटी में 110 वोल्ट कंट्रोल सप्लाई कहां से आ रहा है। और इस वीडियो को देखने के बाद देखिएगा जितना सारा डाउट है सारा डाउट भी आपका क्लियर हो जाएगा। तो 110 वोल्ट सप्लाई हमारा कहाँ से आ रहा है, सिटी पैनल से आ रहा है LT panel के लिए। और कनेक्टर नंबर हमारा कितना है, 10 नंबर और 20 नंबर। बहुत सा फ्रेंड का ये भी डाउट है, जो ये 10 नंबर और 20 नंबर है तो ये हम लोगों को कहाँ पे मिलेगा, जहाँ पे आपका कनेक्टर लगा हुआ है उसमें देखिएगा वायर है, वायर में आपका फेरुल नंबर दिया हुआ रहेगा, या अभी के डेट में देखिएगा सफ़ेद सफ़ेद कलर का फेरुअल आता है, वो क्लिप सिस्टम डाला हुआ रहता है, उसी में आपको देखना है। तो न्यूट्रल सप्लाई हमारा किस तरह काम कर रहा है, पहले न्यूट्रल सप्लाई आया, आने के बाद किस में आया, आपका कंट्रोल वाला जो एमसीबी लगा हुआ है कंट्रोल वाला एमसीबी में। और ज़्यादातर आपका saico कंपनी का जो भी क्रेन रहता है इसमें आपका डबल पोल का एमसीबी लगा हुआ रहता है। जिस हिसाब से आपका पैनल का लोड रहेगा उस हिसाब से आपको एमसीबी लगाना है। अभी एमसीबी हमारा यहाँ पे क्या एनसी बनेगा जब, तब क्या होगा, हमारा न्यूट्रल सप्लाई आगे आएगा। कितना नंबर कनेक्टर में आएगा, चार सौ इक्यावन नंबर। कनेक्टर के पास जो वायर रहेगा उसी में देखिएगा चार सौ इक्यावन नंबर लिखा हुआ रहता है। जो जो मेन मेन पॉइंट है ये सब चीज़ थोड़ा थोड़ा याद करके रखना पड़ता है। अगर आपके पास saico कंपनी का क्रेन है तो देखिएगा जिस तरह से मैं आज इस डायग्राम में आप लोगों को समझाऊंगा सेम टू सेम आपका मैच हो जाएगा। न्यूट्रल सप्लाई आया, आने के बाद मैं ऑलरेडी आप लोगों को जो भी वीडियो है सारा वीडियो में बताता हूँ कि जितना सारा आपका ए टू पॉइंट है, ए टू पॉइंट में आपका न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है। और एल टी पैनल में कौन कौन सा हमारा पावर कॉन्ट्रैक्टर है और कौन कौन रेजिस्टेंस का कॉन्ट्रैक्टर है और कितना टाइमर लगा हुआ है, इसके बारे में भी एक्सपीरियंस बनाना है। जैसे फोर सी वन हमारा फॉरवर्ड का कॉन्ट्रैक्टर है, फोर सी टू रिवर्स का कॉन्ट्रैक्टर है और रेजिस्टेंस वन के लिए फोर सी फोर्टी टू। और आपका एल टी में क्या होता है, दो मोटर रहता है, दो मोटर के लिए दो दो आपका रेजिस्टेंस में कॉन्ट्रैक्टर लगा हुआ रहता है। जैसे इस जगह में आपका दो कॉन्ट्रैक्टर लगा हुआ है, एक फोर सी फोर्टी टू, एक फोर सी फिफ्टी टू। और इसके बाद हमारा आ जाता है रेजिस्टेंस नंबर दो, four C forty one, four C fifty one. और तीन नंबर में हमारा आ जाता है क्या कि four C forty, four C fifty. और जो आपका ब्रेक के लिए कॉन्ट्रैक्टर लगा हुआ रहता है फोर सी सेवन। अभी जितना सारा आपका टाइमर लगा हुआ है, टोटल टाइमर आपका ऑन डिले टाइमर है, मतलब एनओ में ही कनेक्शन रहता है। ज़्यादातर कोई भी क्रेन में आप मिला कर देख लीजिएगा, जो भी आपका रेजिस्टेंस का कॉन्ट्रैक्टर रहेगा ज़्यादातर एनओ से ही इंटरलॉक दिया हुआ रहता है टाइमर का। अभी न्यूट्रल का कनेक्शन हो गया, लेकिन एलटी में एक आपका लीवर टाइप लिमिट स्विच लगा हुआ रहता है। और लीवर टाइप लिमिट स्विच का कनेक्शन आपको किस तरह करना है, जैसे मैं इस जगह में न्यूट्रल को काट करके लिमिट स्विच का कनेक्शन बनाया हूँ। न्यूट्रल सप्लाई आया, लिमिट स्विच के अंदर में जब ढक्कन खोल के देखिएगा तो दो गो किट मिलेगा, एक हमारा फॉरवर्ड का किट रहता है, एक हमारा रिवर्स का किट रहता है। तो दोनों में आ गया। जब तक आपका लीवर टाइप लिमिट स्विच में जो किट है ये एनसी बना हुआ रहेगा, तभी तक क्या होगा, आपका जो पावर का जो कॉन्ट्रैक्टर है फॉरवर्ड और रिवर्स दोनों में आपका न्यूट्रल सप्लाई मिलेगा। ज़्यादातर क्या होता है, कभी-कभी आपका न्यूट्रल सप्लाई ठीक से नहीं मिल पाता है, उस टाइम आपको क्या करना है, लिमिट स्विच को पहले ही चेक करना है। जब भी आपका एक साइड चल रहा है, एक साइड नहीं चल रहा है, उस टाइम आपको लिमिट स्विच को ही पहले चेक करना है। जब आप लिमिट स्विच को अच्छा से चेक कर लीजिएगा, उसके बाद आगे का प्रोसेस किस तरह चेक करना है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। अभी एलटी में आपका ज़्यादातर क्या फॉल्ट आता है कि एलटी हमारा टेपर चल रहा है, इसके लिए आपको क्या क्या चेक करना है, एक वीडियो में तो मैं कुछ कुछ बताया हूँ, इस वीडियो में और भी डाउट क्लियर कर दूंगा। जैसे हमारा एलटी में दो गो मोटर है, तो पहले आपको देखना है कि दोनों मोटर हमारा कितना आरपीएम का है, ठीक है। तो ये किसमें आपको मिलेगा, मोटर का नेम प्लेट में मिलेगा, नेम प्लेट में ही आपको देखना है। तो दोनों हमारा 960 आरपीएम का मोटर है, दोनों मोटर एक साथ में 960 आरपीएम में ही घूमना चाहिए। इसमें क्या होता है दोस्तों, जैसे एक मोटर हमारा 960 आरपीएम में घूम रहा है, ठीक है, लेकिन दूसरा वाला जो मोटर है ये आपका 900 आरपीएम में घूम रहा है। अभी ये किस तरह होगा, जैसे जब आप रिवर्स में चला रहे हैं या फॉरवर्ड में चला रहे हैं, ठीक है, तो उस टाइम आपका क्या होगा, दोनों मोटर तो स्टार्ट हुआ, लेकिन स्टार्ट होने के बाद जब आपका एक नंबर का रेजिस्टेंस कॉन्टैक्टर ऑन होगा उस टाइम आपका क्या होगा, ये जो दोनों कॉन्टैक्टर है दोनों कॉन्टैक्टर आपका ऑन होना चाहिए। एक कॉन्टैक्टर ऑन हो रहा है, एक ऑन नहीं हो रहा है, उस टाइम देखिएगा क्या होगा, एलटी आपका टेपर भी चलता है। और ज़्यादातर कभी भी आप चेक कीजिएगा तो कॉन्टैक्टर को सिर्फ दूर से देखने से नहीं होगा, इसका किट भी बहुत अच्छा से आपको मल्टीमीटर से चेक करना है। और मल्टीमीटर में जब तक चेक नहीं कीजिएगा तब तक आपका फॉल्ट नहीं मिलेगा। और एक तीन नंबर में चेकिंग करना है, एलटी के लिए जो दो गो रेजिस्टेंस बॉक्स लगा हुआ रहता है तो दोनों रेजिस्टेंस बॉक्स का जो आपका वैल्यू होता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं कि एक रेजिस्टेंस बॉक्स में हमारा कितना ओम्स वैल्यू है, तो दोनों रेजिस्टेंस बॉक्स का ही ओम्स वैल्यू आपको चेक करना है। इसके ऊपर भी मैं प्रैक्टिकल वीडियो भी बनाया हूँ और ओम्स वैल्यू चेक करके भी आप लोगों को दिखाया हूँ। अगर उस वीडियो को देखे नहीं है तो ज़रूर देख लीजिएगा। दोनों रेजिस्टेंस बॉक्स का ओम्स वैल्यू एकदम सेम रहेगा, तब आपका कभी भी एलटी टेपर नहीं चलेगा। और ज़्यादातर क्या होता है, लॉन्ग शाफ्ट टूट जाता है। किस कारण से टूटता है, जैसे आपका रेजिस्टेंस के लिए जो आपका कॉन्टैक्टर लगा हुआ है, एक नंबर में ठीक काम कर रहा है, दो नंबर पे भी ठीक काम कर रहा है, लेकिन तीन नंबर में ठीक से काम नहीं कर रहा है। तीन नंबर में क्या हो रहा है, एक कॉन्टैक्टर ऑन हुआ, दूसरा वाला नहीं हुआ। अगर दो, दोनों कॉन्टैक्टर आपका ऑन हो गया है तो कॉन्टैक्टर के अंदर में कीट आपका खराब है। अभी क्या होगा इसमें, जैसे मैं 960 आरपीएम बोला एगो 900, तो दोनों आरपीएम क्या होगा, अलग अलग रहेगा। उसी के चलते क्या होगा, एलटी जब स्पीड लेगा, स्पीड लेते लेते क्या होगा, एगो मोटर थोड़ा सा ज़्यादा घूमेगा, एगो मोटर थोड़ा स्लो घूमेगा। इसी के चलते क्या होता है कि ज़्यादातर लॉन्ग शाफ्ट में देखिएगा नट बोल्ट टूट जाता है, या जो व्हील के साथ लगा हुआ देखिएगा व्हील आपका, जिसको हम लोग व्हील बोलते हैं, वो स्लिप मार रहा है। तो जब तक आप रेजिस्टेंस बॉक्स और आपका रोटर का वायर या रेजिस्टेंस का वायर या कॉन्टैक्टर चेक नहीं कीजिएगा, फॉल्ट आपका ठीक नहीं होगा। अभी दोस्तों फेज का कनेक्शन के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा। फेज सप्लाई हमारा आया दस नंबर कनेक्टर से, किस में आया, कंट्रोल वाला एमसीबी में। जब हम एमसीबी को ऑन करेंगे तो हमारा यहाँ पे एनसी बनेगा। जब एनसी बनेगा तो हमारा किस में आ जाएगा, थर्मल ओवरलोड रिले में। एलटी में आपका दो मोटर रहता है, इसीलिए दो गो थर्मल ओवरलोड रिले लगा हुआ है। दोनों थर्मल ओवरलोड रिले में देखिएगा 95 और 96 जो रहता है, इसी में हम लोग को कनेक्शन करना पड़ता है। जब तक आपका थर्मल ओवरलोड रिले एनसी बना हुआ रहेगा तभी तक क्या होगा, सप्लाई हमारा आगे आएगा। किस में आएगा, एस पी पी फोर। इससे पहले भी दोस्तों S P P one two three इसके बारे में भी मैं आप लोगों को समझाया हूँ कि आर वाई बी सप्लाई तीनों आएगा तभी क्या होगा, एस पी पी में जो आपका एनसी पॉइंट है एनसी बनेगा, कोई कारण से एक फेज नहीं आएगा तो आपका एनओ बन जाएगा। तो इसको भी आपको बहुत अच्छा से चेक करना है। जब आपका तीनों फेज ठीक से नहीं आ रहा है तो इस पे आपको चेक करना है कि हमारा ठीक से एनसी बना है या नहीं बना है। ज़्यादातर एस पी पी फोर भी आपका कभी-कभी ख़राब हो जाता है। मान लीजिए कि आर वाई बी तीनों सप्लाई आ रहा है, उसके बाद भी क्या होता है कि एस पी पी फोर का जो एन सी पॉइंट है ये ठीक से एन सी बन नहीं रहा है। मतलब जो इसके एस पी पी फोर लगा हुआ, इसके अंदर में कार्ड लगा हुआ रहता है, कार्ड में जब फॉल्ट आ जाता है तब ठीक से एनसी नहीं बन पाता है। देखिएगा जो हम लोग ऑन डिले टाइमर या ऑफ डिले टाइमर यूज करते हैं, इसके अंदर में एगो छोटा सा कार्ड लगा हुआ रहता है इलेक्ट्रॉनिक्स का, वो भी आपका कभी-कभी ख़राब हो जाता है। देखिएगा चार गो जो मैं वीडियो बना रहा हूँ या पाँच गो वीडियो बना रहा हूँ, हर वीडियो में अलग-अलग फॉल्ट के बारे में बताता हूँ। जब तक आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक नहीं देखिएगा तब तक आपके अंदर में डाउट बना रहेगा। अभी यहाँ से हमारा सप्लाई आ गया किसमें, चार सौ चौवन नंबर में। किसमें आ गया, जो आपका मास्टर कंट्रोल लगा हुआ है मास्टर कंट्रोलर में। मास्टर कंट्रोलर का भी प्रैक्टिकल वीडियो बनाकर आप लोगों को समझाया हूँ कि कौन सा मास्टर कंट्रोल एलटी में कितना स्टेप का लगा हुआ रहता है, सिटी में कितना लगा हुआ रहता है, मेन होस्ट में कितना का लगा हुआ रहता है, कौन सा आपका फोर बाई सिक्स का होता है, कौन सा फोर बाई नाइन का होता है, कौन फोर बाई थ्री का होता है। अगर उस वीडियो को देखे नहीं तो ज़रूर देख लीजिएगा। अभी हमारा जो फॉरवर्ड साइड है, फॉरवर्ड साइड किस तरह काम करेगा, फॉरवर्ड साइड में जब हम मास्टर कंट्रोल को, जो ये मास्टर कंट्रोल का किट है ये एनसी बनेगा तो हमारा किस में आएगा, चार सौ पचपन नंबर कनेक्टर में जो आपका वायर टाइट किया हुआ है, वायर में जो फेरुअल लगा हुआ है, फेरुअल में आपको देखिएगा चार सौ पचपन नंबर लिखा हुआ है। यह आएगा किस में, ये हमारा रिवर्स वाला जो पावर कॉन्ट्रैक्टर है इसका एनसी में। एनसी में आने के बाद ए वन में जब मास्टर कंट्रोल का किट एनसी बनेगा तभी हमारा क्या होगा, फॉरवर्ड वाला पावर कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा और फॉरवर्ड साइड चलेगा। और रिवर्स साइड आपका कब चलेगा, जब आपका फॉरवर्ड साइड चलेगा तो उस टाइम रिवर्स साइड नहीं चलेगा, जब रिवर्स साइड चलेगा तो फॉरवर्ड साइड नहीं चलेगा। तो रिवर्स साइड का किट जब आपका एनसी होगा तो आएगा चार सौ छप्पन नंबर में, और ये जो आपका फॉरवर्ड का पावर कॉन्ट्रैक्टर है इसका जो एनसी पॉइंट है, एनसी पॉइंट होते हुए ए वन में आएगा। ए वन में जब आएगा तभी आपका क्या होगा, रिवर्स साइड में मोटर घूमेगा। तो एक बार हमारा दोनों जो मोटर रहता है एलटी का, एक बार रिवर्स में घूमता है, एक बार फॉरवर्ड में घूमता है। और इसका एक पावर का भी डायग्राम मैं बनाकर आप लोगों को ऑलरेडी समझाऊंगा। देखिएगा बहुत सा फ्रेंड ये भी कमेंट किया है कि जो हमारे पास एलटी पैनल है इसमें हमारा चार गो मोटर है, किसी में दो गो मोटर है, किसी में एक गो मोटर है। इसके ऊपर भी जब मैं वीडियो बनाकर आप लोगों को समझाऊंगा तो सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। अभी आपको देखना है कि इस जगह में तो हमारा दोनों पावर कॉन्ट्रैक्टर काम कर गया, तो अभी क्या है, इस जगह में जो रेजिस्टेंस वन टू थ्री ये सब जो काम करेगा, ठीक है, इससे पहले जो आपका ब्रेक के लिए कॉन्ट्रैक्टर लगा हुआ है और जो टाइमर वन है, इसका सप्लाई हमारा कहाँ से दिया हुआ है, मास्टर कंट्रोलर का एंड पॉइंट से। मतलब इस जगह से भी आप 110 वोल्ट दे सकते हैं, या मान लीजिएगा थर्मल ओवरलोड रिले के पास से हो, एमसीबी के पास से आप 110 वोल्ट सप्लाई जो पावर कॉन्ट्रैक्टर लगा हुआ रहता है, पावर कॉन्ट्रैक्टर का एनओ में कनेक्शन रहता है। जैसे four C one, four C two, four C one और फोर सी टू हमारा का क्या है, रिवर्स फॉरवर्ड का पावर कॉन्ट्रैक्टर है, तो इसी का एनओ से आपका इंटरलॉक दिया हुआ है और यहाँ से आपका एक लूप दिया हुआ है चार सौ सासठ नंबर, ठीक है। जब आपका पावर कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा, चाहे आपका four C one, four C one क्या है, हमारा फॉरवर्ड का कॉन्ट्रैक्टर है, फॉरवर्ड का कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा तो दोनों आपका एक साथ में ऑन होगा। एक ब्रेक के लिए कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा, इसके साथ आपका एक फोर टी वन टाइमर भी ऑन होगा। अभी टाइमर आप कितना सेकंड में सेटिंग करके रखे हैं उस हिसाब से काम करेगा। इस जगह में हम 0.1 सेकंड में सेटिंग कर दिए, ठीक है। 0.1 सेकंड के बाद ये जो टाइमर का एनओ पॉइंट है, टाइमर का एनओ पॉइंट आपका एनसी बनेगा। मतलब ये जो आपका फोर टी वन है, ये जो टाइमर है, इसी का आपका इंटरलॉक दिया हुआ है, ठीक है। तो जब आप मास्टर कंट्रोल को लगा रहे हैं तो आपको क्या क्या ध्यान में रखना है, जब आपका रिवर्स साइड चल रहा है या फॉरवर्ड साइड चल रहा है, इसके साथ आपको देखना है कि जो कॉन्ट्रैक्टर का एनओ पॉइंट में हम फेज सप्लाई दे के रखे हैं, फेज सप्लाई प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। ज़्यादातर क्या होता है, कॉन्ट्रैक्टर के ये जो एनओ पॉइंट है, ये एनओ पॉइंट आपका कभी-कभी ख़राब हो जाता है। इसके चलते क्या होता है, मान लीजिए अगर फॉरवर्ड साइड का ख़राब हुआ तो फॉरवर्ड साइड ही आपका टोटली बंद होगा, रेजिस्टेंस का कॉन्ट्रैक्टर भी ऑपरेट नहीं होगा। इसके साथ आपका क्या होगा, ब्रेक का कॉन्ट्रैक्टर भी ऑपरेट नहीं होगा। तो उस टाइम आपको पहले कॉन्ट्रैक्टर का एनओ पॉइंट आपको चेक करना है। अभी दोस्तों तीन नंबर फॉल्ट के बारे में बताऊंगा। तीन नंबर फॉल्ट में आ जाता है कि जब आपका एलटी चल रहा है तो ड्राइवर आपको क्या बोल रहा है, ड्राइवर बोल रहा है कि हमारा एलटी बहुत स्लो चल रहा है। किस कारण से स्लो चल रहा है, सिर्फ ये जो रेजिस्टेंस का कॉन्ट्रैक्टर लगा हुआ है इसको देखने से नहीं होगा, आपको दोनों रेजिस्टेंस बॉक्स को बहुत अच्छा से चेक करना है। और रेजिस्टेंस बॉक्स में देखिएगा जो वायर या मान लीजिएगा प्लेट लगा हुआ है, कोई प्लेट कट गया है या नहीं कट गया है, वो भी आपको बहुत अच्छा से चेक करना है। जो आपका डीईएफ है, ठीक है, इसमें क्लैम्प मीटर में आपको देखना है कि हमारा कितना एम्पियर ले रहा है। देखिएगा ज़्यादातर क्या होगा, एम्पियर आपका रिवर्स और फॉरवर्ड जब चलेगा उसी टाइम कुछ मिली सेकंड के लिए एम्पियर बताएगा। मान लीजिएगा एलटी में देखिएगा जो आपका रेजिस्टेंस बॉक्स है, रेजिस्टेंस बॉक्स में एक नेम प्लेट दिया हुआ रहता है, नेम प्लेट में रोटर का एम्पियर भी लिखा हुआ रहता है। और वो रोटर का एम्पियर आपको किस टाइम पता चलेगा, जब आपका रिवर्स से फॉरवर्ड चलेगा उसी टाइम कुछ मिली सेकंड के लिए आएगा। तो मान लीजिए इस जगह में जो 24 एम्पियर हमारा एलटी में लोड है, ठीक है। तो 24 एम्पियर हमारा किस टाइम बताएगा, सिर्फ रिवर्स और फॉरवर्ड जब चलेगा कुछ मिली सेकंड के लिए ही आएगा। मतलब ड्राइवर को एक क्या बोलना है कि एक बार रिवर्स में चलाओ, एक बार फॉरवर्ड में चलाओ। तो रिवर्स में चल रहा है, जैसे ही फॉरवर्ड करेगा तुरंत आपका किलोमीटर में एम्पियर बताएगा। और ये जो डी ई एफ है ये तीनों में एम्पियर चेक चेक कीजिएगा तो आप आराम से मतलब देख सकते हैं या पकड़ सकते हैं फॉल्ट को कि कोई रोटर का वायर कट गया है या नहीं कट गया है। तो दोस्तों इस जगह में हमारा क्या है, ये हमारा ब्रेक का भी कॉन्टेक्टर काम कर रहा है और आपका टाइमर भी काम कर रहा है। और इसके बाद में दोस्तों चार नंबर फॉल्ट, पाँच नंबर फॉल्ट और छः नंबर फॉल्ट के बारे में भी आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो इस जगह में हमारा फोर टी वन काम कर किया, काम जैसे ही करेगा आपका टाइमर का जो जीरो पॉइंट वन सेकंड है होगा, तो ये हमारा क्या होगा, ये हमारा एन सी बनेगा। जब आपका एन सी बनेगा तो four C forty two, four C fifty two ये दोनों कॉन्ट्रैक्टर आपका ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद आपका क्या होगा, थोड़ा थोड़ा एल टी में स्पीड बढ़ेगा। और ये जो एम वन टू लिख के रखा हूँ, मतलब एल टी में जो दो मोटर रहता है, दोनों मोटर, एक नंबर मोटर और दो नंबर मोटर। इसके बाद दोस्तों इस जगह से हमारा जो कनेक्टर है चार सौ सत्तर नंबर वायर, यहाँ से हमारा क्या फेज सप्लाई आ रहा है और ये किसके साथ इंटरलॉक दिया हुआ है, फोर सी फोर्टी टू। तो ये हमारा क्या है, फोर सी फोर्टी टू। ये जो आपका रेजिस्टेंस वन का कॉन्टेक्टर है इसी के साथ आपका क्या है, इंटरलॉक दिया हुआ है। ये कॉन्टेक्टर आपका ऑन होगा फोर सी फोर्टी टू, तभी क्या होगा, ये जो एनओ पॉइंट है ये एन सी बनेगा। जब आपका एन सी बनेगा तो हमारा क्या होगा, फेज सप्लाई आगे आएगा। आगे आने के बाद क्या होगा, ये जो फोर सी फिफ्टी टू ये भी कॉन्टेक्टर, ये जो टाइमर का एनओ है ये एन सी होने के बाद दोनों कॉन्टेक्टर ऑन होगा, तभी क्या होगा, फोर टी टू टाइमर ऑन होगा, नहीं तो किसी भी हाल में ऑन नहीं होगा। इसी में दोस्तों क्या होता है, हम लोगों को ज़्यादातर धोखा हो जाता है। क्या धोखा होता है, ये four C forty two, four C fifty two ये जो दोनों कॉन्टेक्टर है रेजिस्टेंस का, दोनों कॉन्टेक्टर का एनओ से इंटरलॉक दिया हुआ है। तो आपको बहुत बढ़िया से एनओ को चेक करना है, ठीक है। जब तक आप चेक नहीं कीजिएगा तब तक आपका क्या होगा, अंदर में जो डाउट है डाउट क्लियर नहीं होगा। और जिस हिसाब से मैं आप लोगों को चेक करने के लिए बताता हूँ, सेम टू सेम आपको चेक करना है। मल्टीमीटर में चेक नहीं करना है, आपको बाल फोल्डर से ही चेक करना है, क्योंकि ये 110 वोल्ट का कंट्रोल सप्लाई है। 100 वाट का जो बाल फोल्डर रहता है, 100 वाट का बाल फोल्डर से बहुत आराम तरीका से चेक हो जाता है। किस तरह से चेक करना है, बाल फोल्डर का एक पॉइंट आप न्यूट्रल में लगा दिए और दूसरा जो पॉइंट बचा इस जगह पे भी आप लगा के चेक कर सकते हैं, इस जगह पे भी चेक कर सकते हैं, ए वन पे भी चेक कर सकते हैं। मतलब एक जो आप न्यूट्रल में बाल फोल्डर का वायर जोड़ दिए हैं, दूसरा आप फेज सर्किट में कहीं भी लगाइएगा तो आपका बाल फोल्डर जलना चाहिए। जब आपका इस जगह में बाल फोल्डर जलेगा मतलब आपका 110 वोल्ट सप्लाई आ रहा है।
इसी हिसाब से आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है। इसके बाद दोस्तों आ जाता है हमारा रेजिस्टेंस टू। रेजिस्टेंस टू का जो कॉन्टेक्टर लगा हुआ रहता है ये किस तरह से काम करेगा। इससे पहले दोस्तों आपको ये भी देखना है कि जो आपका फॉरवर्ड और रिवर्स का मास्टर कंट्रोलर का किट है, तो ये तो आपका एनसी बना। एनसी बनने के बाद जो आपका ये सिंबल दिया हुआ है, ये हमारा फॉरवर्ड का सिंबल है, ये हमारा रिवर्स का है, और ये जो दोनों तरफ देखिएगा सिंबल दिया हुआ है, इसका मतलब है कि आपका रिवर्स पे भी काम करेगा, फॉरवर्ड पे भी काम करेगा। और जब आपका मान लीजिए कि रिवर्स साइड चल रहा है तो एक नंबर का जो मास्टर कंट्रोलर का किट है ये एनसी बना। इसके बाद आपका जो दो नंबर है, दो नंबर का भी ये जो मास्टर कंट्रोलर का किट है एनसी बनेगा, तभी आपका क्या होगा, फेज सप्लाई आगे आएगा। लेकिन उससे पहले ये जो फोर टी टू ये जो टाइमर है ये ऑन होगा, तभी आपका क्या होगा, four C forty one, four C fifty one ये आपका कॉन्टेक्टर ऑन होगा। कोई कारण से मान लीजिए ये जो टाइमर है इसको आप क्या कर दिए हैं, ये आप मान लीजिए कि हमारा 0.2 सेकंड में सेटिंग होना चाहिए, इसके जगह में आप 5 सेकंड या 10 सेकंड में सेटिंग कर दीजिएगा, तब क्या होगा, जैसे ही आपका ड्राइवर एलटी चलाएगा 5 सेकंड बाद क्या होगा, थोड़ा सा झटका लेके चालू होगा। इसीलिए ड्राइवर बोलता है कि हमारा एलटी में झटका ले रहा है। तो जिस हिसाब से मैं आप लोगों को सेटिंग बताता हूँ एकदम सेम टू सेम सेटिंग कीजिएगा तो आपको कभी भी ड्राइवर बोलेगा नहीं कि हमारा एलटी में झटका ले रहा है। तो यहाँ पे हमारा फोर्टी टू जो टाइमर है ऑन डिले टाइमर, ये ऑन हो गया। ऑन होने के बाद क्या होगा, 0.2 सेकंड के बाद ये एनसी बनेगा। जब आपका एनसी बनेगा four C forty one, four C fifty one और इसके साथ फोर टी थ्री एक टाइमर भी आपका ऑन होगा। जब आपका four T three timer on होगा तब क्या होगा, इसको हम 0.3 सेकंड में सेटिंग करके रखे हैं, ठीक है। तो 0.3 सेकंड के बाद क्या होगा, ये हमारा एनसी बन जाएगा। लेकिन एनसी बनने से नहीं होगा, यहाँ तक आपका फेज सप्लाई आना चाहिए। कभी-कभी क्या होता है, ये जो मास्टर कंट्रोलर का किट है कंटिन्यू एक साल या दो साल चलते चलते क्या होता है कि जो मास्टर कंट्रोलर का किट है पूरा घिस जाता है। तो इस जगह में आपका क्या होता है, ठीक से एनसी नहीं बन पाता है। आप दूर से देखिएगा तो लगेगा कि आपका एनसी बन गया, लेकिन वो ठीक से नहीं बन पाता है। इसीलिए थोड़ा देर आप मास्टर कंट्रोल के पास खड़ा होकर देखिएगा तो देखिएगा इस जगह में आपका स्पार्किंग हो रहा है। इसीलिए क्या होगा, ये जो कॉन्टेक्टर है कभी देखिएगा फड़फड़ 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 करता रहता है। और एक ये जो फड़फड़ करता है इसका और एक फॉल्ट देखिएगा ज़्यादातर देखने के लिए मिल जाता है। किस टाइप का फॉल्ट, कॉन्टेक्टर बंद हो रहा है चालू हो रहा है, बंद हो रहा है चालू हो रहा है। तो उस टाइम आपको ये जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट भी आपको बहुत अच्छा से चेक करना है। कभी-कभी क्या होता है, कॉन्टेक्टर में से ये जो एनओ पॉइंट है ये खुल जाता है। बीसीएच का टाइमर रहे, मान लीजिए कि बीसीएच का कॉन्टेक्टर रहेगा बीसीएच का कॉन्ट्रैक्टर में ज़्यादातर ये फड़फड़ करता है और इसका जो एडन ब्लॉक है, जिसको हम लोग एलिमेंट बोलते हैं, साइड में आपका लगा हुआ रहता है, ये कभी-कभी आपका लूज भी हो जाता है, कभी-कभी खुल जाता है। इसीलिए क्या होता है कि कॉन्ट्रैक्टर आपका फड़फड़ फड़फड़ करता है। और एक फॉल्ट देखने के लिए मिलता है, तो देखिएगा ये जो आपका एनओ पॉइंट है, मान लीजिए एनओ पॉइंट आपका ख़राब हो गया, मतलब इसके अंदर में जो आपका कीट लगा हुआ है एक छोटा जैसा कीट पे भी थोड़ा सा खा गया है, ये स्पार्किंग हो गया है, उसके चलते हुए भी आपका कॉन्ट्रैक्टर फड़फड़ फड़फड़ करता रहता है। अभी दोस्तों मैं आप लोगों को सात नंबर फॉल्ट के बारे में बताऊंगा। अभी इस जगह में हमारा क्या है, हमारा four T three timer on हो गया है। जब आपका four T three zero point three second के बाद ऑन हुआ तो यहाँ पे हमारा एन सी बना। जब आपका एन सी बना four C forty, four C fifty, ये जो आपका रेजिस्टेंस नंबर तीन नंबर जो कॉन्ट्रैक्टर है, ठीक है, आपका दोनों ऑन हो जाएगा। जब आपका ऑन हो जाएगा तब क्या होगा, एलटी आपका टोटली फुल स्पीड में चलने लगेगा। और जिस हिसाब से दोस्तों मैं सेटिंग के बारे में बताता हूँ, इसी के ऊपर थोड़ा सा आपको गौर करना है। अभी सात नंबर फॉल्ट में हम लोग को एक चीज़ ज़्यादातर देखने के लिए मिल जाता है, क्या कि एलटी तो हमारा चल रहा है, लेकिन जो आपका दो गो मोटर लगा हुआ रहता है, दोनों मोटर में जो आपका स्लिप रिंग है, स्लिप रिंग में आपका कार्बन लगा हुआ रहता है। तो कार्बन में क्या होता है कि हमारा दो मोटर है, तो दो मोटर में आपका एक नंबर मोटर या दो नंबर मोटर, एक मोटर का जो कार्बन होल्डर के पास आपका कार्बन ब्रश लगा हुआ है, ठीक है, तो एक मोटर में आपका कार्बन ठीक है, दूसरा मोटर में आपका कार्बन ठीक नहीं है। मतलब जो आपका तीन तीन छः को करके कार्बन लगा हुआ रहता है, एक मोटर में आपका प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है, दूसरा मोटर में आपका प्रॉपर तरीके से कार्बन ब्रश जो है वो काम नहीं कर रहा, मतलब चलते चलते घिस के छोटा हो गया है। उस टाइम भी आपका क्या होगा, मोटर में आपका फॉल्ट दिखाई देगा। किस टाइप का फॉल्ट आएगा कि एक मोटर आपका थोड़ा सा पहले घूम रहा है, एक मोटर थोड़ा सा बाद में घूम रहा है। क्योंकि पैनल में आप कितनों भी चेक कर लीजिए, फॉल्ट ठीक करने के लिए मोटर के पास जाने के बाद मोटर में जो आपका स्लिप रिंग लगा हुआ है, स्लिप रिंग के साथ आपको कार्बन ब्रश भी बहुत अच्छा से चेक करना है। और ऐसे दूर से देख के चेक करने से नहीं होगा। मोटर को पीछे का ढक्कन आपको खोलना है, एक साइड पे भी ढक्कन रहता है, ढक्कन खोल के कार्बन ब्रश को निकाल के देखना है क्या हमारा कितना छोटा हो गया है। और ज़्यादा देखिएगा छोटा हो जाता है तो क्या होगा, आपका जो स्लिप रिंग लगा हुआ रहता है इसमें स्पार्किंग हो जाता है, मतलब बाबड़ी टाइप का हो जाता है। और जब बाबड़ी टाइप का हो जाएगा उस टाइम आपको समझना है कि हमारा जो कार्बन ब्रश है एक तो आपका टाइट हो रहा है या कोई कारण से लूज हो रहा है, या नहीं तो कार्बन ब्रश हमारा छोटा हो गया है। इसी तरह से दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आपको एक्सपीरियंस बनाना है। अभी ये जो फेज और न्यूट्रल है इसमें क्या-क्या फॉल्ट आता रहता है वो भी जानना बहुत ज़रूरी है। ज़्यादातर इस जगह में जैसे हमारा चार सौ चौवन नंबर मान लीजिएगा वायर है या कनेक्टर के पास देखिएगा, आप मिला के देखिएगा तो मिल जाएगा। तो यहाँ से हमारा 110 वोल्ट सप्लाई आ रहा है। तो आपका जो ये मास्टर कंट्रोलर का किट है, किट को बहुत अच्छा से चेक करना है कि जितना सारा किट है हमारा ठीक से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, क्योंकि ये जो मास्टर कंट्रोलर का आपका किट रहता है, किट कभी-कभी क्या होता है कि टूट जाता है। मास्टर कंट्रोलर में देखिएगा जो किट है उसके नीचे एक नट देके टाइट किया हुआ रहता है या एक लंबा छोटा सा नट बोल्ट दे के भी टाइट किया हुआ रहता है, ठीक है। तो इस जगह में किट को आप बहुत ज़्यादा टाइट कर दीजिएगा तो उसी जगह में आपका टूट के रह जाता है, लेकिन पता चलता नहीं है। जिस टाइम आप क्रेन को चेक किए हैं या क्रेन का मेंटेनेंस किए हैं, उस टाइम हम लोग क्या करते हैं, जितना सारा कंट्रोल वायर है सबको बहुत बढ़िया से टाइट करते हैं। उसके साथ आपका मास्टर कंट्रोलर में जितना सारा किट लगा हुआ रहता है इसको भी हम लोग टाइट करते हैं और एयर प्रेशर से एकदम क्लीन करके रखते हैं। जितना अच्छा से आप क्लीन करके रखिएगा, देखिएगा फॉल्ट बहुत कम आता है। उसी टाइम क्या होता है, जब टाइट करते हैं तो मास्टर कंट्रोलर का किट कभी-कभी टूट जाता है, तो ये भी आपको बहुत अच्छा से ध्यान में रखना है। अभी यहाँ पे एक किट आपका टूट जाएगा तो पर्टिकुलर क्या होगा, फॉरवर्ड साइड बंद होगा, या रिवर्स का टूट जाएगा तो रिवर्स वाला ही बंद होगा। क्या है प्रॉपर तरीके से क्या होगा, आपका ठीक से एनसी बन नहीं पाएगा। एनसी अगर ठीक से बनेगा नहीं तो पर्टिकुलर रिवर्स वाला टूटा है तो रिवर्स से बंद होगा। और आप अगर लिमिट स्विच को चेक कर रहे हैं तो कभी भी फॉल्ट ठीक नहीं होगा। देखिएगा ऐसा ज़्यादातर हो जाता है कि जब भी आप मेंटेनेंस करते हैं तो क्रेन हमारा बहुत बढ़िया चल रहा था, अभी मेंटेनेंस करके आए तो उसके बाद से आपका फॉल्ट आ गया। तो जिस टाइम आप ईओटी overhead crane का मेंटेनेंस कर रहे हैं, सिर्फ किट को टाइट कर रहे हैं, वायर को टाइट कर रहे हैं, उसके बाद आपको एक बार चेक भी करना है कि प्रॉपर तरीके से हमारा वायर टाइट हुआ है या नहीं हुआ है, या कोई किट टूट गया है या नहीं टूट गया है। और चाहे आपका एलटी पैनल रहे, मेन होस्ट रहे, एक्सुलरी होस्ट रहे या आपका क्रॉस ट्रेवल रहे, सब पैनल के लिए सेम मेंटेनेंस है। जितना अच्छा से टाइट करके रखिएगा उतना बढ़िया आपका चलेगा। दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं इसी टाइप का कंटेंट बनाता रहता हूं और जितना हो सके मैं आप लोगों का हेल्प करता हूं। बहुत सा फ्रेंड का ये भी रिक्वेस्ट है कि जो आप डायग्राम बना के समझाते हैं ये डायग्राम भी हम लोगों को दे दीजिएगा। तो दोस्तों ये डायग्राम आपको मिल जाएगा किसमें, मेरा जो नया टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल में मैं डाल दूंगा, उसी में से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।